Raman के गढ़ को भेदने अब CONGRESS आगामी लोकसभा चुनाव में अपने सबसे बड़े धुरंधर को मैदान में उतार सकती है और यकीनन ऐसा होता है तो राजनांदगांव में सेंध लगाने में CONGRESS कामयाब भी हो सकती है, क्योंकि इस सीट से जिस तुरुप के इक्के पर पार्टी दाव खेलने जा रही है वो कोई और नहीं बल्कि छत्तीसगढ़ के पूर्व सीएम भूपेश बघेल हैं, जिन्हें उम्मीदवार बनाने को लेकर राजनांदगांव लोकसभा चुनाव प्रभारी और प्रदेश महामंत्री शाहिद खान ने भी बड़ा बयान दिया है। इतना ही नहीं, छन्नी साहू का नाम भी इस लिस्ट में शामिल है। इसके अलावा किन नामों पर चर्चा हुई, स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक में किन नामों का सुझाव आया, किन नामों की सूची दिल्ली स्क्रीनिंग कमेटी में रखी गई, इसको लेकर हमारे सहयोगी परमानंद रजक ने लोकसभा चुनाव प्रभारी और प्रदेश महामंत्री शाहिद खान से खास बातचीत की।
लिए प्रत्याशियों का सूची जारी की गई है, किन किन नामों की चर्चा हुई है?
अभी प्रारंभिक रूप से प्रदेश CONGRESS कमेटी में स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक हुई है, हम लोग भी उस बैठक में उपस्थित थे और अभी रिसेंटली मुझे पता चला है कि दिल्ली में भी स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक हुई। राजीव भवन रायपुर में जब राजनांदगांव से संबंधित स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक थी, उसमें हम सब लोग उपस्थित थे, जितने प्रदेश के CONGRESS कमेटी के जो पदाधिकारी हैं और जो वरिष्ठ लोग हैं, उनमें हमारे पूर्व मंत्री और कवर्धा के विधायक मोहम्मद अकबर जी ने माननीय पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी का नाम प्रमुखता से रखा और उसका समर्थन राजनांदगांव के जितने वरिष्ठ लोग थे, मैं स्वयं भी, हम लोग सभी लोगों ने उनके नाम की सहमति दी है कि अगर राजनांदगांव लोकसभा क्षेत्र से माननीय पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी चुनाव लड़ते हैं तो एक मजबूत और सशक्त होंगे। इसके अलावा भी और भी बहुत सारे राजनांदगांव लोकसभा क्षेत्र के दावेदार हैं, चाहे वो कवर्धा जिले के हों, राजनांदगांव जिले के हों, खैरागढ़ जिले के हों, मोहला मानपुर जिले के हों, ऐसे अनेक दावेदारों के नाम भी वहाँ पर सुझाव में लोगों ने रखे।
हाई कमान को पैनल की सूची भेजा गया है, ऐसी जानकारी मिली।
हाँ, स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक में जिन नामों का सुझाव हुआ है या प्रस्ताव जिन लोगों ने रखा है, उन नाम का लिस्ट जो है वो दिल्ली स्क्रीनिंग कमेटी में रखा गया है और ये प्रारंभिक स्तर पे है। इसके अलावा और भी स्क्रीनिंग कमेटी की बैठकें होंगी और सभी की सहमति से जो जीतने योग्य प्रत्याशी होगा उनको प्रत्याशी बनाया जाएगा, उन्हें चुनाव लड़ाया जाएगा।
सूची में किन किन को नाम को शामिल किया गया है जो भेजा गया है हाईकमान को?
प्रारंभिक रूप में जो सूची है, मैं तो कहा ना कि स्क्रीनिंग कमेटी की जो बैठक है उसमें माननीय भूपेश बघेल जी का नाम था, चन्नी साहू जी का नाम है और भी उसके अलावा बहुत सारे नाम शहर के, राजनांदगांव के, कवर्धा के, खैरागढ़ जिले के, ऐसे बहुत सारे हमारे वरिष्ठ नेता हैं जो चुनाव लड़ के जीत भी सकते हैं और उनके नाम जो लड़ना चाहते हैं उन्होंने अपनी दावेदारी बहुत प्रमुखता से रखी है।
गौरतलब है कि छत्तीसगढ़ में विधानसभा चुनाव में मिली करारी हार के बाद अब प्रदेश CONGRESS ने आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर तैयारियां शुरू कर दी हैं। पार्टी अब इस चुनाव में ऐसी कोई भी गलती नहीं दोहराना चाहती जिससे उन्हें नुकसान पहुंचे। यही कारण है कि इस बार उम्मीदवारों के चयन को लेकर भी पार्टी पूरी तरह से फूंक फूंक कर कदम रख रही है। बता दें, राजनांदगांव लोकसभा क्षेत्र में भाजपा के वरिष्ठ नेता और पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह के प्रभाव वाला इलाका है। पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह यहां पर लोकसभा क्षेत्र से सांसद और केंद्रीय राज्य उद्योग मंत्री के रूप में प्रतिनिधित्व कर चुके हैं। उनके बेटे पूर्व सांसद अभिषेक सिंह भी राजनांदगांव लोकसभा क्षेत्र से सांसद रहे हैं। ऐसे में अगर CONGRESS पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल को राजनांदगांव लोकसभा सीट से चुनाव लड़वाती है तो ये कहीं न कहीं बीजेपी की मुश्किलें बढ़ा सकती हैं। राजनांदगांव से परमानंद रजक की रिपोर्ट, chhattisgarh tak.